क्रिप्टो करंसी के दुनिया में आप सभी का एक बार फीर से स्वागत है दोस्तो आज के वीडियों बात करने वाला हूँ पाई नेटवर्क के बिड्रो को ले करके अगर आप पाई नेटवर्क में नई हुज़ा रहे हैं या फिर ओल्ड हुज़ा रहे हैं अपना रेफरल कोड कमेंड कर सकते हैं ताकि आप से लोग जूड सके हैं तो गाई यहाँ पे हम बात करने वाले हैं पाई नेटवर्क में अगर आप माइनिंग कर रहे हैं तो इसका बिड्रो प्रोसेस क्या है मतलब एक्चुल इसका कैसे क्या होगा कैसे बिड्रो करना है क्या नहीं गलती करना है क्या करना है सारी चीज़े बात करने वाला हूँ डीटेल में जो प्रोसेस में आप लोग को इस वीडियों बताने वाला हूँ अभी तक कोई भी ये चीज नहीं बताया होगा और आप लोग इस चीज़ से अंजान होंगे तो चल मान लेजिए कि डेली बाइ डेली माइनिंग नहीं करते हैं एक्टिव यूजर नहीं है अगर पाई नटवर्क के तो आपको के वाइसी का नोटिफिकेशन नहीं आएगा मतलब अगर के वाइसी का नोटिफिकेशन नहीं आया तो आप इसमें के वाइसी नहीं कर पाऊगे दिन छोड़ दे रहे हैं तो इससे क्या होगा कि आप इसके एक्टिव यूजर में सामील नहीं हो पाएंगे जब इसमें आप सामील नहीं हो पाएंगे तो हो सकता अगर मान के चलिए आपने पाई में माइनिंग कर रहे हो तो आपको नंबर वेरिफिकेशन करना होगा अगर आप माइनिंग कर रहे हो तो आपको तीन डॉट पर जाकर अपना प्रोफाइल में जाकर अपना नंबर वेरिफिकेशन करना जैसा कि आप स्कीन पर देख सकते हो कि या मेरा नमबर already verify है इस तरीके से आपको नमबर अपना verification कर लेना है और जो तीसरा चीज़े दोस्तो पासवर्ड को आपको याद रखना होगा तो गाई इसकीन पर देख सकते हो कि मेरा जो पासवर्ड का सिंबल है वो सही का trick लगा हो है ग्रीन कलर का यह आपका पासवर्ड आपको याद रखना चीज़े और पासवर्ड वेरिफिकेशन होना चाहिए ठीक है तो यह मेरा पासवर्ड वेरिफाई है मुझे पासवर्ड भी याद है जो पासवर्ड आपने इसमें यूज किया उस पासवर्ड को आप कहीं भी बुक पे काफी पे लिक के रख लेजी त कर सकते हैं कैसे करना है यूटूब पे बहुत सारी वीडियोज मिल जाएंगे जाके आप एक वालेट कर सकते हैं ठीक है और यहाँ पे मैं आप लोग बताना चाहता हूं कि जब तक आप वालेट नहीं करेंगे तब तक आप अपने पाइक को अपने वालेट में इस्टोर न कर पाएंगे अब दोस्तों जो नेक्स इस्टेफ है वह है पासपर्स की का पासपर्स की यानि कि वालेट बनाने से पहले आपको एक पासपर्स की करना पड़ता है यानि कि मिलता है जिसे आपको संभाल के रखना होता है अगर माल लीजे कि पासपर्स की आपका खो जाता है ठीक है तो आप उसे अपने account को recover नहीं कर पाएंगे जब account recover नहीं कर पाएंगे तो आपका सारा coin loss हो जाएगा आपका coin है पाई coin वो किसी काम का नहीं होगा तो जाके pipe browser application को place to download करके आप passports की create कर लीजे बना लीजे wallet के दर करने से बिले अपना passports की अपना अच्छे से उसको save कर गे रख लीजे जो next step है वो है कि अगर आप fake account यूज करते हैं तो उसे delete कर दीजी अभी भी delete कर दीजी वरना आपका main account यानि कि आपका जो real account है वो भी delete हो सकता है जो next step है सांतवा step जो सबसे important है वो है KYC को लेगर के KYC के लिए आपकी उमर कितनी होनी चाहिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि KYC के लिए आपका particular कोई age का यहां पे कोई requirement नहीं है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 18 साल से भी अगर आपका उमर कम है तो आपकी KYC यहां पे हो जाएगी लेकिन लेकिन आपके कोई भी उमर हो लेकिन यहां पे सबसे important बात मैं आपको बता दूँ अभी तक कोई नहीं बताया होगा आपको यहां पे parents के साथ आपकी KYC verification किया जाएगा निकि आपके माता पिता के साथ यहां पे photo verification के साथ पुरा complete KYC किया जाएगा मान के चलिए आपके family में आपके parents में ममी नहीं है या फिर पापा नहीं है किवल एक लोग हैं तो उसी से भी आपकी KYC हो जाएगी अब यहां पे दोस्तों बात करते हैं आठवा जो next step है कि यहां पे आपके पास जो की proof होना चाहिए ID proof अगर आपके पास ID proof नहीं होता है तो आप यहां पे KYC नहीं कर पाएगी मतलब कि आपका कोई भी अधार कार्ट, pen कार्ट, photo verification के साथ complete आपकी KYC की जाएगी दोस्तों आपको मैंने जितनी भी step बताई है एक से लेके 8 तक मैंने आपको जो भी step बताई है यह सारा step अगर आप complete कर लेते हैं तो exchange मिलेगा जिसपे आप अपने coin को withdraw कर पाऊगे अभी दोस्तों आप PIE में कोई भी earning नहीं कर रहे हो अभी सिर्फ आप mining कर रहे हो मेरे पास क्रिप्टो ट्रेडिंग अप्लिकेशन माई टोकल अप्लिकेशन देख सकते हो कि यहां पर अभी ढ़ाई बज रहा है और यहां पर जो मेरी earning है अभी बयाली सो आट सट रुपे हो चुकी है रात को बारा बज़ तक बढ़ता रहता है यह सब बोट यानी ट्रेड इसकी पूरी जनकारी आपको इस वीडियो को डिस्क्रेप्सर मील जाएगा जाके आप जरूर चक अउट किजी कैसे क्या करना है सो आपको वीडियो में थांक्स पॉर वाचिंग